दीप जलाओ, दीप जलाओ, मन मंदिर में दीप जलाओ, मन मंदिर में दीप जलाओ। इस अवनी पर छाया हुआ अंधकार मिटाओ, इस अवनी पर छाया हुआ अंधकार मिटाओ। मन मंदिर में दीप जलाओ, मन मंदिर में दीप जलाओ। ओ माटी के खिलौने।
ओम Shanti, Om Shanti.
Om Shanti. Om Shanti.
आज की तारीख है ग्यारह, ग्यारह और बारह।
Today's Murli date is 11th November 2012.
तो आप सभी को आज फिर से रविवार है और हम अपने प्राणेश्वर प्राण प्यारे मीठे मीठे अव्यक्त मूर्तधारी अव्यक्त बाप दादा की ज्ञान मुरली सुनेंगे।
So today is Sunday. So we will listen to our dear, dear, sweet, sweet Avyakt Bapdada's Avyakta Gyan Murli.
परंतु ज्ञान मुरली सुनने के पहले आप सभी को बहुत बहुत happy Diwali और happy new year, क्योंकि शुभ Deepawali के दिन तेरह, चौदह, पंद्रह ये तीन दिन मुख्य रूप से Deepawali के दिन रहेंगे।
Just before I start reading the Gyan Murli, I would also like to greet each one of you a very happy Deepavali and a very happy new year. The days of Deepavali are 13th November, 14th November and 15th November.
तो इसीलिए आज हम मीठे मीठे बाप दादा ने दशहरे के निमित्त Murli सुनाई है, परंतु दशहरे के साथ साथ मीठे मीठे बाप दादा ने हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी है, तो उसमें हम बच्चों को यही बताया है कि कैसे हम Ravan को जलाएं, Ravan को जलाकर खत्म करें, वो भी एक अग्नि होगी और दीपक जो है वह भी एक अग्नि है, लेकिन दीपक जो है वो एक प्रकाश के रूप में है तो हम अपनी आत्मा की ज्योत जगा चुके हैं अपने प्यारे प्यारे मीठे मीठे जागती ज्योत शिव बाबा के द्वारा।
So today's Murli, even though it is about Dashehra, at the same time Bap Dada has given us good learning wherein Bap Dada has told how we burn Ravan and finish the Ravan which is present in us. We burn Ravan through light. Now that light is we the soul or I the soul which has been enlightened by Shiv Baba.
तो हम सब की जगी हुई ज्योति है, जो सब जगी हुई ज्योतियां मैं यहाँ आप सभी के चेहरे पर भी देख रही हूँ और उसकी स्थूल निशानियां भी आप सभी यहाँ देख रहे हैं।
So Shiv Baba has come and enlightened the light or the soul in each one of us. And this is also what Deepavali is all about, wherein we light lamps.
तो फिर से एक बार आप सभी के प्रति आप सदा खुश रहें, अचल रहें, निर्विघ्न रहें, अडोल रहें और एक रस स्थिति रहे और बाबा की याद में निरंतर चढ़ती कला की ओर और अपनी प्रगति की ओर आगे बढ़ते रहें।
So on this note, I would like to convey Bap Dada's message, which is that we always remain happy, peaceful, free of all obstacles, and become like Bap Dada.
ऐसी हमारी आप सभी के प्रति मंगल शुभ भावनाएं और Mangal शुभकामनाएं सभी को स्वीकार हो।
On this good note and on this good wishes, uh, may the same be accepted to all, and may I once again convey a very happy Deepavali, a very happy new year.
फिर से happy Diwali, happy new year, साल Mubarak और Diwali की बहुत बहुत मुबारक हो, मुबारक हो, बधाई हो, बधाई हो।
So happy Deepavali, happy Deepavali, happy Deepavali.
अब हम मुरली शुरू करते हैं। मुरली में बाबा ने आज हम बच्चों को हाँ, शीर्षक के द्वारा ही यह बता दिया है कि हमें क्या करना है पुरुषार्थ और हमें अपनी स्थिति क्या और कैसी बनानी है।
The Murli starts now. Bap, in today's Murli, Bap Dada has explained to each one of us in the title itself the effort that we need to make and how to become equal to Bap Dada.
Murli दो मुरलियां हैं और दोनों ही मुरलियां इतनी अच्छी हैं कि मुझे आज आपको एक ही मुरली सुनाने को मन नहीं करता, दिल करती है मैं दोनों ही Murli आपके आगे रखूं।
There are two Murlis that there are two Murlis and both are very good Murlis.
इसलिए मुझे थोड़ा मुरली को जल्दी जल्दी पढ़ना होगा, मैं इतना उसका आ, क्लियर नहीं करूंगी, स्पष्टीकरण नहीं दूंगी।
So I would like to read both the Murli to you because the Murli is is a bit long and I am able to, so that I am able to cover both the Murli.
आशा करती हूँ आप एकाग्रता से ध्यान से मुरली को सुनेंगे और मुरली की points स्वतः ही note करते जाएंगे।
So I will read the Murli a bit fast. I may not be able to explain all the points in the Murli.
थोड़ा मैं आपका ध्यान खिंचवाऊंगी जरूर।
So you are hereby requested to note the points.
तो मुरली शुरू हो रही है। OmShanti.
The Murli starts now.
फरिश्ता स्थिति का अनुभव करने के लिए स्वयं को अवतरित आत्मा समझ हर कार्य को करो और दृढ़ संकल्प की तिली से, माचिस की जो तिली होती है ना, उसकी तिली से कमजोरियों के रावण को जलाओ।
Om Shanti. The heading of today's Murli is In order to experience the angelic stage, consider yourself to be a soul that has incarnated as you perform every action. With the matchstick of determination, burn the Ravan of weaknesses.
बाबा अभी हमें फरिश्तों के लक्षण सुना रहे हैं कि फरिश्तों के लक्षण क्या-क्या हैं।
So Bap Dada is now going to explain to us the signs of being an angel.
तो बाबा कहते हैं अपने को फरिश्तों की सभा में बैठने वाला फरिश्ता समझते हो?
So Bap Dada is asking in the Murli, And the Murli starts now. Do you consider yourself to be angels who are sitting in a gathering of angels?
वाह, क्या बात है। हाँ, एक तरफ Diwali के Deepak जगमग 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 आ रहे हैं और दूसरी तरफ आप और हम सभी फरिश्तों की सभा में सारे फरिश्ते अपनी Divya double light की चमक लिए हुए जगमगा रहे हैं।
So, on the one hand, there is there is the forthcoming Diwali which is coming, the happy Diwali which is coming, and on the other hand, we are stabilizing ourselves in the form of an angel and throwing light all around.
तो बाप दादा कहते हैं अपने को फरिश्तों की सभा में बैठने वाला फरिश्ता समझते हो।
So hence Bap Dada is asking, do you consider yourselves to be angels who are sitting in a gathering of angels?
फरिश्ता अर्थात अब नंबर वार पॉइंट्स आप लोग अपने आप note करना, जिसके सर्व संबंध, मैं अंगुलियों से इशारे करती जा रही हूँ, जिसके सर्व संबंध व सर्व रिश्ते
An angel means, please note down what follows. An angel means one who has all relationships, all connections with the one.
एक के ही साथ हो, एक से he सर्व रिश्ते,
An angel is one who has all relations with one and who is constantly stable in a constant stage.
और फिर सदा एक रस स्थिति में स्थित हो। हाँ, ये सब फरिश्तों के लक्षण। फिर एक एक second, एक एक बोल और एक की he लगन में और एक की ही सेवा प्रति हो,
Every thought, every second, and every word spoken is in love of the one and for the service of the one. While walking, moving, seeing, speaking, and performing actions, such souls would be beyond any corporeal feelings.
चलते फिरते, देखते, बोलते और कर्म करते हुए व्यक्त भाव से न्यारे अव्यक्त अर्थात इस व्यक्त देह रूपी धरनी की Smriti से बुद्धि रूपी पांव सदा ऊपर रहे और उपराम रहे।
They would be avyakt. That is, the feet of their intellect would be beyond the awareness of the ground. That is, the body, they would remain up above.
मेरे ख्याल से सात बातें सब समझ में आ गई होंगी।
So there are 7 points in this line.
अब और आगे बाबा बता रहे हैं, जैसे बाप ईश्वरीय सेवा अर्थ बच्चों को साथ ले जाने की सेवा, जैसे सेवा अर्थ सच्चे भक्तों को बहुत समय की भक्ति का फल देने, न्यारे और निराकार होते हुए भी अल्पकाल के लिए आधार लेते हैं व अवतरित होते हैं।
Further, Baba says in the Murli, the Father, for the sake of godly service, for the service of taking the children back with him, and for the sake of giving true devotees the fruit of their devotion over a long period of time while detached and incorporeal, takes support and incarnates for a temporary period.
किसके लिए?
So Baba says that for the sake of godly service, Baba is taking incarnation.
भक्तों की सेवा के लिए। तो बाबा कहते ऐसे ही, हाँ, फरिश्ता कहा माना हम बच्चे, ऐसे ही फरिश्ता अर्थात सात बातें बताई थी, अब आठवीं बात, फरिश्ता अर्थात न्यारा और प्यारा।
Further, Baba says in the Murli, in the same way, to be an angel means to be loving and detached. This is the eighth point. So Baba says, an angel means to be loving and detached.
फिर बाप समान स्वयं को अवतरित आत्मा समझते हो।
Further, Baba is asking a question, do you consider yourself to be a soul who has incarnated in the same way as the Father.
नौवीं बात बाबा बताते अपने को अवतरित आत्मा समझते हो? अर्थात सिर्फ ईश्वरीय सेवा अर्थ ये साकार ब्राह्मण जीवन हमको मिला है।
That is, you have received that physical Brahmin life for the sake of doing godly service.
धर्म स्थापक जो होते हैं वो धर्म स्थापना का पार्ट बजाने के लिए आते हैं।
The founders of religions come to play their part of establishing their religions.
तो आपका भी नाम क्या है?
You are known as an incarnation of Shakti.
Shiv Shakti अवतार। बाबा कहते हैं पांडव भी शिव शक्ति है, तो हम हैं Shiv शक्ति परंतु अवतार।
That means power. So Baba says you are an incarnation of Shakti.
हम लोगों ने अवतार धारण किया है।
At this moment, I am an incarnation, a founder of a religion.
तो हमें याद रहे नौवीं बात कि मैं अवतरित आत्मा हूँ, इस समय अवतार मूर्त हूँ। फिर अवतार कौन लेता है?
Baba says, Baba says, hence at this moment, I am an incarnation, a founder of a religion.
जैसे धर्म स्थापक ऊपर से आता है, अवतरित ऊपर से आता है। तो बाबा कहते हैं दसवीं बात, मैं धर्म स्थापक हूँ।
Further, Baba says, you Brahmin souls, that is, you souls who have incarnated, do not have any task other than the task of establishing a religion.
कौन से धर्म की स्थापना के लिए निमित्त बनाया मीठे मीठे बाबा ने? देवी देवता धर्म। तो सिवाय धर्म स्थापना के कार्य के और कोई भी कार्य, ध्यान से सुने, सिवाय धर्म स्थापना के कार्य करने के सिवाय और कोई भी कार्य आप ब्राह्मण अर्थात अवर अवतरित हुई आत्माओं का है ही नहीं।
Baba says, you Brahmin souls, that is, you souls who have incarnated, do not have any task other than the task of establishing a religion.
इसका मतलब क्या हुआ कि हमें यही कार्य निरंतर करते रहना है।
Those who constantly have this awareness and are constantly engaged in this task are called angels.
तो सदा ऐसी स्मृति में इसी कार्य में उपस्थित रहने वाले को he फरिश्ता कहा जाता है। अब बाबा ग्यारहवीं बात बता रहे हैं, फरिश्ता डबल लाइट रूप है।
Baba says, angels are double light. Baba says further in the Murli that angels are double light.
तो हमें अपने को चेक करना है कि ये सब लक्षण मेरे में हैं। एक लाइट अर्थात सदा ज्योति स्वरूप, हाँ, जो ज्योति यहाँ हम भी चमकते हुए देख रहे हैं, पर मैं आत्मा ज्योति स्वरूप भ्रुकुटी के बीच चमक रही हूँ।
Further, Baba says one kind of light is to be a constant form of light. So, one kind of light is a constant form of light. The, con- the second kind of light is to be detached from the burden of any type of karmic accounts of the past, that is, to remain light.
दूसरा लाइट अर्थात कोई भी पिछले हिसाब किताब से न्यारा अथवा बिल्कुल हल्का, माना स्थिति हमारी लाइट तो डबल लाइट, ऐसे डबल लाइट स्वरूप अपने को अनुभव करते हो।
Do you consider yourselves to be forms of double light in this way?
अच्छा, अब आगे बाबा कहते हैं कि ये ब्राह्मण जीवन, इसकी वैल्यू अभी बाबा समझाते हुए बता रहे हैं कि ये ब्राह्मण जीवन ईश्वरीय कार्य के लिए है।
Baba says, do not use. Now, Baba is going to explain to us the value of Brahmin birth. Do not use that Brahmin birth for anything other than godly service.
पक्का कर ले हम कि अभी जो मेरा जीवन है वो सिर्फ ईश्वरीय सेवा के लिए, ईश्वरीय कार्य के लिए है, और कोई कार्य अर्थ बिगर श्रीमत के, आत्माओं की मत प्रमाण व स्वयं की मन मत के प्रमाण और कहीं यूज तो नहीं करते हो।
Baba says you do not use it without Shrimat or on the dictates of others or for your own mind. Do you? So Baba is asking
ये ब्राह्मण जीवन भी बाप द्वारा ईश्वरीय सेवा के लिए मिली हुई अमानत है।
a very important question here. Further, Baba is saying That Brahmin life is a valuable treasure which you have received from the Father for the sake of godly service.
बाबा कहते हैं इसकी वैल्यू समझो। ये अमानत हमको किसने दी है जीवन की? स्वयं भगवान ने दी है। तो हमको उसको वैसे यूज करना है, मनमत और अन्य आत्माओं की मत पर उसको चलाना नहीं है।
So Baba says that Brahmin life is a valuable treasure which you have received from the Father for the sake of godly service.
कहने का भावार्थ बाबा का, उसे श्री मत पर चलाना है, यूज करना है। अमानत में कहीं खयानत तो नहीं डालते हो, माना औरों की मत पर चल करके और कहीं गलत तो नहीं कर रहे हो।
Baba says, you are not dishonest in looking after these invaluable treasures which have been entrusted to you. Do you?
संकल्प द्वारा भी इस ब्राह्मण जीवन का एक श्वास भी और कोई भी कार्य में लगा नहीं सकते।
You cannot use even one breath of that Brahmin life, even in your thoughts, for any other task.
जब श्वास ही नहीं लगा सकते तो फिर अन्य जो कुछ भी हमने बाप को समर्पित किया है, तन मन धन जो कुछ भी, वो हम कैसे बाबा की श्रीमत बिगर यूज कर सकते हैं।
So Baba is making it clear that you cannot use even one breath of that Brahmin life, even in your thoughts, for any other task.
इसलिए भक्ति में श्वासों श्वास सिमरण का यादगार चला आता है।
So it includes our mind, our words, our, our actions, hell, everything.
निरंतर के फरिश्ते हो व अल्पकाल के फरिश्ते हो, अब ये हमें सोचना है, हमें स्वयं की चेकिंग करनी है।
Further, Baba says, this is why on the path of devotion, there is the memorial of remembering God in every breath.
और जैसे भक्ति में भी नियम है कि दान दी हुई वस्तु व अर्पण की हुई वस्तु कोई अन्य कार्य में लगा नहीं सकते, तो आप सबने ब्राह्मण जीवन में बाप दादा से पहला वायदा क्या किया?
Are you constantly angels or angels for a temporary period? On the path of devotion, they have the discipline that something that has been donated cannot be used for any other purpose.
अब बाबा हमें हमारा वायदा याद दिला रहे हैं कि कौन सा वायदा किया है।
So what was the first promise that all of you made to Bap Dada in your Brahmin life?
वा-, वायदा याद है या भूल गए हो? हाँ, यदि भूल गए हैं तो बाबा याद करा रहे हैं, और यदि याद है तो हम उसे अपनी नजरों के आगे लाएं।
Do you remember that or have you forgotten it? So Baba is encouraging us to remember about the first promise that we made to Bap Dada in our Brahmin life.
बाप के आगे अब बाबा स्मृति दिला रहे हैं कि बाप के आगे पहला वायदा ये किया, क्या?
Now Bap Dada is reminding the same. Bap Dada says in the Murli, the first promise you made to the Father was that you would surrender your body, mind and wealth, everything to the Father.
देखो वायदे में भी हमने कितनी बातें की है। पहला वायदा ये किया, तन मन धन सब आपके आगे समर्पण है। ये हमने पहले चार शब्दों में बाबा को सब कुछ समर्पित कर दिया।
So this was the first promise that we made to Father, that we would surrender our body, mind and wealth, everything to the Father.
जब सर्व समर्पण किया तो सर्व अर्थात क्या?
Now Baba says further in the Murli, since you have surrendered everything, it means you have surrendered your thoughts, breath, words, relations, all people, material possessions, sanskars, nature, attitude, vision and awareness.
अब सर्व में क्या-क्या बातें आती है वो बाबा बता रहे हैं। सर्व अर्थात संकल्प, जो श्वास ले रहे हैं, जो बोल, फिर जो हम कर्म कर रहे हैं, जो हमारे संबंध हैं, सर्व व्यक्तियां, वैभव, संस्कार, स्वभाव, वृत्ति, दृष्टि और स्मृति।
So Baba says that Surrendering means surrendering our thoughts, breath, words, relations, all people, material possessions, sanskars, nature, attitude, vision and awareness.
कितनी बातें देखो बाबा ने बता दी, बारह बातें। मैं फिर से एक बार जल्दी बोल रही हूँ। संकल्प, श्वास, बोल, कर्म, संबंध, सर्व व्यक्ति, फिर वैभव, संस्कार, स्वभाव, फिर वृत्ति, फिर दृष्टि और Smriti, सबको अर्पण किया।
This way, Bap Dada has highlighted 12 points that we surrender, that we have surrendered to Bap Dada through our promise. So 12 points. Thoughts, breath, words, relations, all people, material possessions, sanskars, nature, attitude, vision and awareness.
इसको ही कहा जाता है समर्पण।
Baba says further in the Murli, this is called surrender.
लेकिन बाबा यहाँ नहीं रुक रहे हैं, अब बाबा आगे और भी हमें बातें बता रहे हैं। समर्पण, समर्पण से भी ऊपर और powerful शब्द स्वयं को सर्वस्व त्यागी कहते हो।
Baba says further, you use an even more powerful word than surrender. That is, you call yourselves complete renunciates.
बाबा कहते समर्पण तो अपने को करते ही हो और स्वयं समर्पित हो ये भी कहते हो, लेकिन फिर साथ साथ क्या कहते हो कि हम तो सर्वस्व त्यागी हैं।
So Baba says, you use an even more powerful word than surrender.
अब बाबा ये बता रहे हैं कि सर्वस्व त्यागी क्या होते हैं, उनके लक्षण क्या होते हैं।
That is, you call yourselves complete renunciates.
सभी सर्वस्व त्यागी हो व त्यागी हो।
Baba is asking now in the Murli, are all of you complete renunciates or just renunciates?
सर्वस्व त्यागी अर्थात अभी बाबा वो बातें बता रहे हैं जो भी समर्पण के अंदर गिनती करते जाओ, जो भी त्याग किया।
Baba says, to be a complete renunciate means that, now Baba is going to explain what it means to be a complete renunciate in the Murli.
अब हमने क्या-क्या त्याग किया? संबंध, संपर्क, ये पहले आ गई बातें। फिर बाबा कहते हैं भाव, स्वभाव और संस्कार, तो वो भी इसमें गिनती करनी है।
Baba says in the Murli, to be a complete renunciate means that whatever you have renounced, whether it is relations, connections, intentions, nature or sanskars, Baba says you have renounced them together with their progeny and all trace of karmic accounts of the last 63 births.
फिर इन सब के पिछले तिरसठ जन्मों के रहे हुए हिसाब किताब के अंश के भी वंश सहित त्याग किया हुआ है। अब हमें ये चेकिंग करनी है कि जो अठारह उन्नीस बातें बाबा ने समर्पणता की, समर्पितता की और साथ-साथ त्याग और सर्वस्व त्याग की, तो हम चेक करें कि हमने किया है।
Now this is what we need to check. The last 17, 18 odd points which Bap Dada has told us. We need to check whether have I done it or not. Now Baba says further in the Murli, this is why it is called complete renunciation.
इसीलिए सर्वस्व त्याग कहा जाता है। ऐसे सर्वस्व त्यागी जिनका पिछला हिसाब किताब वंश सहित समाप्त हो गया, ऐसा सर्वस्व त्यागी कभी संकल्प भी नहीं कर सकता कि मेरा पिछला स्वभाव संस्कार ऐसा है।
Baba says further, to be such a complete renunciate who has also renounced the progeny of everything means you can never have the thought that your sanskar, your nature of the past are like that now.
हाँ, क्या करूं, मेरा पिछला स्वभाव संस्कार ही ऐसा है।
Baba says, such a complete renunciate whose past account along with its progeny has finished would never even have the thought that his past nature and sanskars, sanskars are like that.
पिछला हिसाब किताब अब तक कभी-कभी खींचता है, वह कर्म बंधन का बोझ या कर्म संबंध का बोझ या कोई व्यक्ति व वैभव के आधार का बोझ मुझ आत्मा को अपनी तरफ आकर्षित करता है।
Baba, Baba says, do the karmic accounts of the past pull you even now?
बाबा कहते हैं अब ये चेक करो। हाँ, चार बातें बाबा ने बताई, पिछले जन्मों के कर्म बंधन का बोझ, संबंध का बोझ, व्यक्ति का व्य-, वैभव का बोझ, और फिर उसके अलावा कोई भी बंधन।
So Baba says, thus the burden of karmic bondage, the burden of relationship of karma, the burden of support of any person or any material possession attract you to itself.
तो बाबा कहते हैं उस वो हमको कहीं अपनी ओर आकर्षित तो नहीं करते हैं।
Baba says, these are not the thoughts or words of one who is a complete renunciate.
यह संकल्प व बोल सर्वस्व त्यागी के नहीं हैं। सर्वस्व त्यागी के अब बाबा और लक्षण बताते हुए कहते हैं कि वो सर्व बंधनों से मुक्त होता है, फिर वो सर्व बोझों से भी मुक्त होता है, फिर हर संकल्प में वो भाग्य बनाने वाला होता है, अर्थात वो Padma Padma भाग्यशाली होता है।
Baba says, one who is a complete renunciate would be free from all bondages and all bu- burdens and would be a multi-million times fortunate soul who creates his fortune in every thought.
ऐसे के हर कदम में पद्मों की कमाई स्वतः ही होती रहती है।
Such souls automatically earn an income of multi-millions at every step.
ऐसे सर्वस्व त्यागी हो ना, शब्द के अर्थ स्वरूप में स्थित हो ना, सर्वस्व माना सर्व त्याग करके स्थिति में स्थित रहने वाला, तो बोलने वाले नहीं लेकिन करने वाले।
You are such complete renunciates, are you not? You are stable in the meaning of the words, are you not? You are not those who just speak these words, but those who are the meaning of the words and act them, and who inspire others to become this too, are you not?
सर्वस्व त्यागी कैसा होगा? बोलने वाला नहीं, करने वाला होगा, और फिर दूसरों को, अन्य को कराने वाला भी होगा। तो ऐसे हो ना।
Baba says, you do not find it difficult, do you?
हाँ, बाबा तो विश्वास ही रख रहे हैं हम बच्चों में, मुश्किल तो नहीं लगता है। हाँ, फिर बाबा का प्यार बच्चों के ऊपर देखो।
Baba says, there shouldn't,
हाँ, बाबा को ख्याल आता है कहीं बच्चों को तकलीफ तो नहीं हो रही है, तो कहा मुश्किल तो नहीं लगता है।
Baba says that there shouldn't even be any question of you finding anything difficult, because this is the religion and karma of Brahmin life.
मुश्किल लगने का तो सवाल ही नहीं उठना चाहिए, क्योंकि ब्राह्मण जीवन का, अब ब्राह्मण जीवन के कर्म धर्म की बात बाबा बताते हैं कि ब्राह्मण जीवन का धर्म और कर्म ही ये है क्या कि हमें दूसरों को भी यह कराते जाना।
So Baba says there shouldn't be any question of you finding anything difficult, because this is the dharma and karma of Brahmin life.
जो जीवन का निजी कर्म होता है वह कभी भी किसी को मुश्किल नहीं लगता है।
Whatever is one's original actions, one does not find practicing that to be difficult.
मुश्किल तब लगता है, कब लगता है?
Baba says, you only find it difficult when you do not consider yourself to be an incarnated soul.
बाबा reason बता रहे हैं कि जब अपने को अवतरित हुई आत्मा अर्थात शक्ति अवतार नहीं समझते हो।
That is a soul who is the incarnation of Shakti.
सदैव ये याद रखो कि मैं अवतार हूँ।
Always remember, Baba says in The Murli, I am an incarnation.
धर्म स्थापन करने अर्थ उतरी हुई आत्मा हूँ।
I am a religious soul who is establishing a religion.
धर्म अर्थात
Religion means that every thought of yours is automatically for the sake of your religion.
हर संकल्प स्वतः ही धर्म अर्थ होते हैं। माना हमारा संकल्प भी जो होगा ना, वो धर्म अर्थ, देवी देवता धर्म अर्थ या धर्म इति धारणा, तो धारणा अर्थ होते हैं।
Do you understand? Baba is asking. Baba is saying religion means that every thought of yours is automatically for the sake of your religion.
तो ऐसे को कहा जाता है फरिश्ता। तो समझा कि फरिश्ता किसे कहते हैं।
Do you understand? Such a soul, Baba says, is called an angel.
अब बाबा आगे देखो क्या बताते हैं। अब बाबा हमें वो बात बता रहे हैं कि हम जब फरिश्ता नहीं होते, स्थिति फरिश्ता में नहीं होती, तो फिर कमजोरी के हमारे कौन से बोल निकलते हैं।
Now further, Baba is going to talk about what happens when we are not stabilized in the stage of being an angel, and hence what kind of words come out of our mouth.
तो बाबा कहते हैं अभी ऐसा बोल कभी नहीं बोलना, क्या करूं।
Baba says, now you should never speak words such as what can I do?
हाँ, कई बातें बता के हम बोलते हैं मैं क्या करूं, कैसे करूं, होता नहीं, बड़ा लाचार होके बोलते हैं।
How can I do? It doesn't happen like it should.
फिर कहेंगे आता नहीं।
I don't know how to do it.
हाँ, वो भी हम दयनीय स्थिति में बोलेंगे आता नहीं। और फिर कहेंगे ना चाहते हुए भी हो ही जाता है।
Baba says, it happens even though I don't want it to happen.
अलबेलापन दिखाते हैं कि न चाहते हुए भी हो ही जाता है।
Who speaks these words?
अब ये बोल कौन बोलता है?
Baba is asking, who speaks these words?
बाबा कहते हैं जब ये बोल बोलते हो ना, तब स्वयं स्वयं से पूछो कि ये बोल कौन बोलता है?
Baba says, is it an angel who speaks these words or someone who is a complete renunciate?
फरिश्ता बोलता है या सर्वस्व त्यागी बोलता है? मास्टर सर्वशक्तिमान।
Baba says, if you are a master almighty authority, how can these be your words?
हाँ, बाबा कहते सोचो, मास्टर सर्वशक्तिमान और ये बोल, कितनी आश्चर्य की बात है। अब दोनों की तुलना करो।
Compare the two aspects.
Master सर्वशक्तिमान क्या ये बोल बोल सकता है?
Can a master almighty authority speak such words?
क्या अनेकों को बंधन से मुक्त करने वाली आत्मा ऐसे बोल बोल सकती है?
Can a soul who liberates many others from their bondage speak such words?
ये बंधन मुक्त आत्मा के बोल हैं, चेक करें।
Are these the words of a soul who is free from bondage?
परंतु आप तो सभी बंधन मुक्त आत्मा हो।
Are all of you souls free from bondage?
हाँ, बाबा हमें कहते हैं क्या पॉजिटिव देखो, बाबा बताते हैं कि सदैव क्या सोचते रहो, मैं बंधन मुक्त आत्मा हूँ।
So Baba is explaining to us that how we should remain positive.
तो अंदर में शक्ति रहती है। तो बाबा कहते हैं आप तो सभी बंधन मुक्त आत्मा हो।
Baba is Baba is saying, hence today finish such words and thoughts for all times.
आज से ऐसे संकल्प और बोल सदा के लिए क्या करो, समाप्त करो।
Baba stays with the matchstick of determination.
दृढ़ संकल्प की तिली से, दृढ़ता की तिली से आज इन कमजोरियों के रावण को जलाओ।
Burn the Ravan of these weaknesses, that is.
और रावण को जलाया माना बाबा कहते हैं दशहरा मनाओ।
Baba says, that is Celebrate the true Dashera.
दस को खत्म किया, रावण को मारा, पांच विकारों के वंश को भी और पांच तत्वों के अनेक प्रकार के आकर्षणों को भी, इन दसों ही बातों के विजयी बनो, अर्थात Vijayadashami मनाओ।
Baba says, become victorious over the 10 aspects, any trace of the five vices and any type of attraction of the five elements. That is, celebrate the day of victory, which is which in India is called Vijaya Dashami.
हाँ, जिसे दशहरा भी कहते हैं, तो इसीलिए बाबा कहते हैं विजयादशमी मनाओ। अच्छा, अब बाबा दूसरी मुरली बाबा की जो ग्यारह ग्यारह बारह की है और रिवाइज कोर्स की तारीख उसकी चेंज है सात दस पचहत्तर, सेवेंटी फाइव की मुरली।
Okay. Now Baba says, now there is another Murli of 11th November 2012. This Murli was spoken on 7th October 1975.
उसका शीर्षक है सर्व अधिकार और बेहद के वैराग्य वाला ही Raj ऋषि।
The heading of this Murli, which is again a part of today's Murli, is Only one who has all rights and unlimited disinterest is a Raj Rishi.
आज बाप दादा कौन सी सभा देख रहे हैं?
The Murli starts now.
हाँ, पहले फरिश्तों की सभा देखी, अभी बाप दादा आज कौन सी सभा देख रहे हैं?
Bap Dada is asking which gathering is Bap Dada seeing today?
ये है Raj ऋषियों की सभा।
Bap Dada says this is a gathering of Raj Rishis.
अपने को सदा राज ऋषि समझते हुए चलते हो।
Do you move along while moving? Do you move along while constantly considering yourself to be a Raj Rishi?
अब देखो बाबा, राज और ऋषि दो शब्दों का कितना सुंदर अर्थ, परिभाषा और उसकी धारणाएं सुना रहे हैं।
So now Bap Dada is going to explain to us the significance of the word Raj Rishi.
एक तरफ राज्य, दूसरी तरफ Rishi, राज्य ऋषि, hmm?
Baba says in the Murli, on one side to have a kingdom and to other side to be a Rishi.
दोनों के लक्षण अलग-अलग हैं।
Baba says the qualifications needed for each are distinct from one another.
राज्य के लक्षण अलग हैं, ऋषि के लक्षण अलग हैं। वो है भाग्य, ये है त्याग।
One is fortune and other is renunciation.
ऋषि माना त्याग और राज्य माना कर्मों का फल भाग्य के रूप में भोगना।
Baba says one is fortune and other is renunciation.
वो है सर्व अधिकारी, हाँ, राज्य, वो राज माना सर्व अधिकारी, और वह फिर ऋषि अर्थात बेहद के वैरागी।
One is to all, one is to have all rights and other is to be a rishi, which means to have unlimited disinterest, to have all rights and to have unlimited disinterest.
नोट करते जाओ। फिर बाबा कहते हैं तीसरी बात, सर्व, ये हो गई दूसरी बात, सर्व अधिकारी और बेहद के वैरागी।
Baba says one is to be loved by all and other is to be totally, totally detached.
तीसरी बात, वो सर्व का प्यारा और ये सबसे न्यारा। राज्य, राज्य ऋषि माना राज्य करने वाला सबका प्यारा, और फिर वो ऋषि माना सबसे न्यारा।
So the ruler is loved by all and the rishi is also totally detached.
चौथी बात बाबा बता रहे, दोनों ही लक्षण बोल कर्म में दोनों के साथ-साथ दिखाई देना चाहिए।
Both qualifications, Baba says in the Murli, are constantly and simultaneously visible.
ऋषियों के भी कर्म में अपने लक्षण दिखने चाहिए और राज्य, Raj करने वाले के भी लक्षण दिखने चाहिए कर्म में।
Both qualifications are constantly and simultaneously visible in the words and deeds.
तो दिखाई देते हैं, बाबा पूछ रहे हैं, माना साथ-साथ Balance में दिखाई देते हैं।
Baba says to have self-sovereignty at present means to be able to rule your physical senses.
वर्तमान स्वराज्य अर्थात स्व का इन सर्व कर्मेंद्रियों के ऊपर राज्य, इसको कहते हैं स्वराज्य, और वो है भविष्य का डबल राज्य।
Baba says to have self-sovereignty at present means to be able to rule your physical senses.
सभी ध्यान से सुन रहे हैं ना?
This is known as self-sovereignty, and the other is a double kingdom of the future.
हाँ, ऐसे तो नहीं मैं कंटिन्यू पढ़ रही हूँ तो आपका ध्यान कहीं और चला जाए, डाइवर्ट हो।
तो भविष्य का राज्य अर्थात स्व पर राज्य और विश्व पर राज्य, ऐसे double राज्य अधिकारी हो।
That is to be able to rule the self and the world. Baba says, do you have a right to the double kingdom?
डबल राज्य का नशा सदा रहता है।
Do you constantly have the intoxication of a double kingdom?
जितना राज्य का नशा उतना ही बेहद का वैराग्य, अर्थात ऋषि, माना मैं ऋषि हूँ, बेहद का त्यागी वैरागी हूँ, ये भी सदा स्मृति में रहता है।
To the extent that you have the intoxication of the kingdom, so there should be unlimited disinterest. That is, does the form of a rishi remain constantly in your awareness?
दोनों का Balance संतुलन है, वह एक स्वरूप याद रहता है, दूसरा भूल जाता है।
Baba is asking, do you have a balance of both forms, or do you constantly remember one form and forget the other?
इस पुरानी देह और देह की दुनिया से बेहद के वैरागी बन गए हो।
Have you developed unlimited disinterest in that old body and bodily world? Or does that old body and world still pull you to itself?
वह अभी भी ये पुरानी देह और पुरानी दुनिया अपनी तरफ आकर्षित करती है। ये कब्रिस्तान अनुभव होता है।
Do you experience it to be a graveyard?
हाँ, यदि हम ऋषि हैं तो हमको क्या अनुभव आना चाहिए कि ये सब कब्रिस्तान है, सभी मूर्छित हुई आत्माएं नजर आती हैं, या सिर्फ आपको कहने मात्र आप कहते हो कि हमको सभी मूर्छित नजर आते हैं?
Baba says, do this old world experience to be a graveyard? Now, if we are a rishi, we will experience that. Baba says, do you actually see souls in front of you being unconscious, or is it just for the sake of saying it?
ये सब मरे पड़े हैं, अर्थात ये सारी सृष्टि क्या है?
Baba saying, unless you experience everyone to be already dead, that is, unless you experience this world to be a graveyard, Baba says, you cannot become one who has unlimited disinterest.
कब्रिस्तान है। जब तक वह अनुभव नहीं होगा तो बेहद के वैरागी भी बन नहीं सकेंगे। जिसको भी देखो क्या देखो कि ये तो मुर्दा है, मरा पड़ा है, कब्रिस्तान, कब्र दाखिल है। जब हमारी दृष्टि सबके प्रति ऐसी हो जाए तब बाबा कहते हैं बेहद के वैरागी बने, नहीं तो वैरागी नहीं बन सकते।
Baba says, in today's world, those who have unlimited or limited disinterest go to the forest or the graveyard.
आज की दुनिया में भी हद के वैरागी जंगल में या स्मशान में चले जाते हैं।
This is why Baba says the temporary disinterest experienced at a graveyard is remembered.
इसीलिए ही गायन है स्मशानी वैराग्य।
So, unless you experience this world to be a graveyard, Baba is saying, how would you be possible?
स्मशान शब्द भी आता है, वैराग्य शब्द भी आता है। तो जब तक ये दुनिया स्मशान है ऐसा अनुभव नहीं होगा तो सदा काल के बेहद के वैरागी या बेहद का वैराग्य ये कैसे अनुभव होगा?
How would you possibly be able to experience permanent, unlimited disinterest? So Baba is saying, so unless you experience this world to be a graveyard, how would you possibly be able to experience permanent, unlimited disinterest?
बाबा कहते सोचो। इसीलिए अपनी वृत्ति के अंदर ज्ञान की गहराइयां और राजों को और बाबा के ज्ञान के निश्चय के आधार पर ऐसी स्मृति हमको बनानी है, धारणा करनी है।
Ask yourself, Baba is saying further in the Murli, have I become a rishi? As well as having disinterest, those who have such faith in the intellect would also maintain the happiness of having all rights.
अपने आप से पूछो कि ऋषि बना हूँ, हाँ राज्य अधिकारी तो आराम से बन जाएंगे, लेकिन ऋषि बना हूँ क्योंकि उसमें त्याग है, परित्याग है, बेहद का त्याग है।
Therefore, in order to become a Raj Rishi, Baba says, you should be able to experience the intoxication of a kingdom and scenes of unlimited disinterest simultaneously.
ऐसे निश्चय बुद्धि वैराग्य के साथ साथ अधिकारी की खुशी में भी रहेंगे तो राज ऋषि बनने के लिए जितना ही राज्य का नशा उतना ही बेहद के वैराग्य के नजारे।
Baba says, to the extent that you experience the world to be a graveyard, to that extent you should be able to see the land of angels in front of you.
एक तरफ राज्य के नजारे, दूसरी तरफ बेहद के त्याग के नजारे, वैराग्य आवे ऐसे नजारे, दोनों ही साथ साथ अनुभव होंगे।
So Baba says, to the extent that you experience the world to be a graveyard, to that extent you should be able to see the land of angels in front of you.
एक तरफ नई दुनिया के नजारे दिखाई पड़ेंगे, दूसरी तरफ विनाश होते हुए नजारे, जिस विनाश को देख के वैराग्य आ जावे।
Through your renunciation, Baba says, you would be able to see your future clearly in front of you.
जितना कब्रिस्तान अनुभव होगा उतना ही परिस्तान सामने दिखाई देगा।
Baba says, the stage of a perfect Rajrishi, that is, the intoxication and aim would be clear, would be very clear.
त्याग के साथ साथ भाग्य भी स्पष्ट सामने दिखाई देगा। संपूर्ण राज ऋषि की स्थिति अर्थात नशा और निशाना दोनों ही स्पष्ट होंगे।
So Baba is saying the stage of a perfect Rajrishi, that is the intoxication and target, would be very clear.
निशाना अर्थात संपूर्ण stage.
Target means perfect stage.
जब ऐसे नशे में रहने वाले सामने निशाना समीप होगा, जैसे स्थूल नेत्रों के सामने स्थूल वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है।
Baba says the target of those who have such intoxication would be as close as when a physical object is clearly visible with the physical eyes. When you can see it in front of you, there won't be questions such as, does this object exist?
जब सामने दिखाई देती है तो फिर कोई संकल्प नहीं उठेगा कि ये वस्तु है कि नहीं है, या फिर क्या है व वो कैसी है।
What is it? What is it like? Etc.
ऐसे ही संपूर्ण stage का निशाना सामने दिखाई देने के कारण मैं बनूंगा या नहीं बनूंगा, ये जो संशय है तो संशय नहीं आएगा।
In this way, because you will be able to see the perfect stage in front of you, Baba says the question of whether you will be become something or not, or whether, or whether,
संपूर्ण स्टेज जिसको कही जाती है वो stage दिखेगी।
Baba says the question of whether you will become something or not, or what the perfect stage will finish.
ये question समाप्त हो जाएगा कि मैं बनूंगा या नहीं बनूंगा।
You will very clearly be able to see signs.
अपनी संपूर्ण स्टेज की निशानियां स्वयं में स्पष्ट नजर आएंगी।
Baba says you will be very clearly be able to see signs in yourself of perfect stage.
संपूर्ण स्टेज की निशानी क्या है? कर्मातीत बनना, बाप का प्यारा, परिवार का प्यारा, स्वयं को प्यारा और सबसे फिर न्यारा भी।
Do you know what those signs would be? Are you able to experience them? Baba says the first sign is that there won't be any attachment, either in your thoughts or in your dreams.
तो ये निशानियां क्या होंगी वो जानते हो व अनुभव करते हो? संपूर्ण स्टेज की निशानियां बाबा कहते जानते हो, अनुभव करते हो।
Baba says, so Baba is clearing here.
अब बाबा वो निशानियां बता रहे हैं, नंबर वार नोट करेंगे।
What is that first stage? Ba- and kindly note this, Baba says the first sign is that there won't be any attachment either in your thoughts or in your dreams for any person or object of the old world.
पहली निशानी, पुरानी दुनिया के किसी भी व्यक्ति व वैभव से संकल्प मात्र व स्वप्न मात्र भी उसका लगाव नहीं होगा। किसी से भी उसका दुनिया में लगाव नहीं होगा।
Baba says you will constantly consider yourselves to have stepped away from the iron aged world and to be confluence aged.
फिर दूसरी बात, सदा स्वयं को कलयुगी दुनिया से किरान, किनारा करने वाले स्वयं को संगम युगी समझेंगे। ना हम कलयुग में हैं ना हम सतयुग में हैं, संगम युग का समझेंगे।
Baba says you will constantly consider yourself to have stepped away from the iron aged world and to be confluenced aged.
तीसरी बात बाबा बताते हैं, सारी सृष्टि की आसुरी आत्माओं का Kalyan और वह भी रहम दृष्टि से उनको देखेंगे।
You will see impure souls of the entire world with a vision of mercy and benevolence. You will constantly experience yourself to be a server, the same as the Father.
सबके ऊपर रहम पड़ेगा और सबका कल्याण करेंगे। चौथी बात, सदा स्वयं को बाप समान सेवाधारी अनुभव करेंगे।
So Baba is experiencing the signs of those who are a Raj Rishi.
उससे क्या होगा? अथक होकर के करेंगे, थकेंगे नहीं, क्योंकि हम बाप समान सेवाधारी हैं। तो हमारे मीठे मीठे ब्रह्मा बाबा कभी थके नहीं, निरंतर योगयुक्त रहे।
Baba says that you will experience yourself
हर परिस्थिति व परीक्षा में
uh, to be a server the same as a father. You will constantly experience yourself to be victorious in every situation and test.
बाबा कहते हैं वो सदा स्वयं को विजयी अनुभव करेंगे। उनको कदम कदम पे विजय का अनुभव होगा।
You will perform every deed considering the right to victory to be your birthright.
विजय मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ऐसा अधिकारी स्वरूप समझकर her कर्म को करेंगे।
You will constantly experience yourself to be seated on the Trimurti throne.
सदा Trimurti तख्त नशीन अनुभव करेंगे।
Because of being an embodiment of Trikaldarshi awareness, one who knows the three aspects of time of every deed, Baba says, you make every deed an elevated deed, a pure deed.
तीन तख्त बाबा ने कई बार बता दिए हैं। हाँ, अकाल तख्त हमारा जो कि आत्मा का भ्रुकुटी के बीच में है, फिर बाबा का दिल रूपी तख्त, और तीसरा हमारा भविष्य का राज्य तख्त।
So Baba says, you will experience your account of sin to be finished.
फिर बाबा बता रहे हैं त्रिकालदर्शीपन के Smriti स्वरूप होने के कारण her कर्म के तीनों कालों को जानने के जानने वाले तीन त्रिकालदर्शीपन की Smriti.
Then Baba says, you will constantly experience every task and every thought to be already accomplished. You will experience yourself to be beyond old sanskar and nature. You will constantly experience yourself to be set on the seat of a detached observer.
त्रिकालदर्शीपन की स्मृति क्या हुई? तीन रूप के पूज्य स्वरूप के दर्शन, फिर हर कर्म के कर्मों की गुह्य गति को अर्थात उनके तीनों कालों को जानने वाले।
Baba says these are the signs and also the target. Baba says such a soul is called a Raj Rishi. Baba says that you will experience yourself to be beyond old sanskar and nature.
वर्तमान में क्या कर्म है, भविष्य क्या कर्म करेंगे और अब संगम पर हम क्या कर्म कर रहे हैं। तो तीनों कालों के कर्मों को भी जानने वाले, हर कर्म को श्रेष्ठ कर्म व सुकर्म बनाएंगे।
Baba says that you will experience yourself to be beyond old sanskar and nature. You will constantly experience yourself to be set on the seat of a detached observer.
हाँ, ये होते हैं फरिश्तों के लक्षण। विकर्म का खाता समाप्त हुआ ऐसा अनुभव होगा। ऐसे बच्चों को बाबा कहते क्या अनुभव होगा कि मेरा विकर्म का खाता समाप्त हो गया, हर कार्य her संकल्प सिद्ध हुआ पड़ा है, ऐसा वो अनुभव करेंगे।
So Baba is giving various signs. Baba is saying, for example, you will experience your account of sin to be finished. You will constantly experience every task and every thought to be already accomplished.
हाँ, ये भी उनको अनुभव आएगा कि मेरा हर कार्य मेरा हर संकल्प तो सिद्ध हुआ पड़ा है, ऐसा सदा अनुभव करेंगे।
Baba says you will constantly experience every task and every thought to be already accomplished.
फिर पुराने संस्कार और स्वभाव से उपराम स्वयं को अनुभव करेंगे।
You will experience yourself to be beyond all sanskars and nature.
सदा साक्षीपन की stage, seat पर, कुर्सी पर स्वयं को set बैठा हुआ अनुभव करेंगे।
Baba says you will be constantly experiencing yourself to be set on the seat of a detached observer.
माना हलचल की स्थिति नहीं, डोलायमान नहीं, लेकिन सीट पर सेट है, ठिकाने पर है।
So no turbulence. We will be constantly experiencing ourselves to be set on seat Of detached observer.
ये है निशानियां और निशाना। भी ऐसे को कहा जाता है Raj Rishi.
So Baba says these are signs and also the target. Such a soul is called a Raj Rishi.
ऐसे राज ऋषि बने हो।
Baba is asking, have you become such a Raj Rishi?
title, हाँ, पदवी तो राज ऋषि की मिल चुकी है, मिली है ना, बाबा पूछ रहे हैं।
You have received the title of a Raj Rishi, have you not?
जो title है वही practical भी है ना।
You are in practical form of the title that you have, are you not?
हाँ, अच्छा, अभी बाबा आगे कहते हैं कि ब्राह्मणों के लक्षण क्या?
Now Baba says further that to be what it means to be a Brahmin.
ब्राह्मण अर्थात कहना और करना, सोचना और बोलना, सुनना, फिर उसको स्वरूप में लाना, ये सब बातें हमारी एक समान हो।
Baba says in the Murli that to be a Brahmin means that you are speaking and doing. Your thinking and speaking, your listening and putting into practice would be the same.
सब ब्राह्मण बैठे हो ना, सब ब्राह्मण हो ना, एक second में जहां अपने को चाहो उस स्थिति में स्थित कर सकते हो।
All of you are Brahmins, are you not? Are you able to stabilize yourself in whatever stage you want to you want in a second? Have you already become ever ready to this extent?
हाँ, ये भी एक लक्षण है कि हम जब चाहें, जिस स्थिति में बैठना चाहें, जैसे भी बैठना चाहें, हम अपने को स्थित करें।
So Baba is asking, are you able to stabilize yourself in whatever stage you want in a second?
फिर आगे बाबा कहते हैं ऐसे एवर रेडी बने हो।
Have you become ever ready to this extent? Do you experience the practice of being bodiless as easily and naturally as you experience coming into body?
अशरीरी बनने का अभ्यास इतना ही सरल अनुभव होता है। जैसे शरीर में आना अति सहज और स्वतः ही लगता है, तो रूहानी मिलिट्री हो ना, तो रूहानी मिलिट्री का क्या होता है?
You are the spiritual military, are you not?
अभी अभी order किया, जाओ मना गए, आओ मना आए।
Baba is asking, you are spiritual military, are you not?
आत्मा को हमने कहा आत्मा गई, आत्मा को कहा वापस आई, तो सहज हो।
Baba says, the military are those who put every order into practice in a second.
military her समय her second में ऑर्डर को practical में लाने वाले होते हैं। अभी अभी order हो अशरीरी भव, तो बाबा कहते हैं अशरीरी बन जाएंगे।
Baba says, if you were to receive an order to become bodiless now, would you be ever ready or do you still have to make yourself ready?
हाँ, हम ट्राई करते हैं। मीठे मीठे बाप दादा कहते हैं अशरीरी भव, अशरीरी हो जाएं।
Baba says, if the military were to take time in getting ready, would they experience victory? Now practice being constantly ever ready.
कितना टाइम लगा अशरीरी होने में? फिर बाबा कहते एवर रेडी हो या रेडी होना पड़ेगा?
So Baba is asking that are we ever ready?
नहीं नहीं, अभी मेरे को थोड़ा time है, पांच मिनट दस मिनट, अरे थोड़ा समय दो, मैं अपने को मेकअप कर लूं, ये धारणा मेरी परफेक्ट नहीं, मैं उसको पूरा कर लूं।
So Baba is encouraging us to practice being constantly ever ready.
बाबा कहते नहीं, अगर military Ready होने में समय लगाए तो विजय होगी नहीं होगी ना।
Baba is asking if the military were to take time in getting ready, would they experience victory?
ऐसे सदा ever ready रहने का अभ्यास करो। बाबा कहते हैं ऐसे एवर रेडी रहो, Baba बुलावे और हम फट से आवे, कोई सेवा सौंपी जाए हम फट से करें, तो हमको एवर रेडी रहना है।
So Baba is saying now practice being constantly ever ready.
अच्छा, ऐसे सदा सर्व अधिकारों के नशे में रहने वाले संगम युगी श्रेष्ठ ब्राह्मणों, स्वराज्य और विश्व राज्य के नशे में रहने वाले ऐसी श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग और नमस्ते।
Okay. To the most elevated Brahmins of the confluence age who maintain the intoxication of having all rights, to those who maintain the intoxication of the kingdom of the world, to such elevated souls, Bap Dada's love, remembrance and namaste. We spiritual children also convey our love, remembrance, namaste and good morning to Bap Dada.
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। वरदान है आज का अपने क्षमा स्वरूप के द्वारा शिक्षा देने वाले मास्टर क्षमा के Sagar भव।
The blessing in today's Murli is, may you be a master ocean of forgiveness and give teachings through your form of forgiveness.
यदि कोई आत्मा आपकी स्थिति को हिलाने की कोशिश करे, यदि कोई आत्मा आपकी स्थिति को हिलाने की कोशिश करे, अकल्याण की वृत्ति रखे आपके आपके प्रति, उसे भी आप क्या करो, आप अपने कल्याण की वृत्ति से उसका परिवर्तन करो सामने वाली व्यक्ति का, या फिर उसको क्षमा करो।
Baba says, if any, Baba says, if any soul tries to shake off your stage, if that soul has an attitude of harming you, use your attitude of benevolence to transform and forgive that soul. Baba says,
बाबा कहते परिवर्तन नहीं कर सकते हो तो मास्टर क्षमा के सागर बनके उसे क्षमा कर दो।
Baba says, if you are unable to transform him, become a master ocean of forgiveness and forgive him.
आपकी क्षमा उस आत्मा के लिए शिक्षा हो जाएगी, सजा भी हो जाएगी, आगे के लिए पाठ भी पढ़ लेगा।
Baba says your forgiveness will become a form of teaching for that soul. Baba says nowadays when you give teachings, someone will understand whereas others will not.
आजकल शिक्षा देने से कोई भी समझता नहीं, कोई नहीं समझता। बाबा कहते किसी को कितनी भी शिक्षा दो, सजा दे दो तो भी नहीं समझते, और फिर समझाने की शिक्षा दो तो भी नहीं इतना समझते।
So Baba is saying nowadays when you give teachings, some, some will understand whereas others will not.
लेकिन क्षमा करना, कोई ने भूल की, पाप की, छोटी बड़ी गलतियां की, उसको क्षमा कर देना, अर्थात शुभ भावना की दुआएं देना।
Baba says, however, to forgive means to give the blessings and cooperation of your good wishes. Baba says, however, to forgive means to give the blessings and cooperation of your good wishes.
क्षमा करना माना उनके प्रति हमने शुभ भावना रखी कि अच्छा हम इनको माफ कर दें, एक मौका देते हैं, वो अपना भाग्य बनावे। तो भाव, शुभ भावना की दुआएं देना, फिर उसको सहयोग भी देना, उसकी कमजोरी में उसको हम साथ भी दें।
So Baba says, to forgive means to give blessings and cooperation of your good wishes.
तो बाबा कहते हैं आजकल शिक्षा देने से कोई समझता नहीं, कोई नहीं समझता, लेकिन क्षमा करना अर्थात शुभ भावनाओं की दुआएं देना, सहयोग देना, इसको कहा जाता है मास्टर क्षमा के Sagar.
So Baba is saying nowadays when you give teachings, some will understand whereas others will not. However, to forgive means to give the blessings and cooperation of your good wishes. This is called Master Ocean of Forgiveness.
slogan है आज का, स्वयं को और सर्व को वही प्रिय लगते हैं जो सदा खुशहाल रहते हैं।
The slogan in today's Murli is, only those who remain constantly happy are loved by self and everyone else.
जो सदा हंसता रहेगा, हर्षित रहेगा, वही सबको प्यारे लगते हैं।
So Baba says, only those who remain happy are loved by self and everyone else.
अच्छा, Om Shanti, Om Shanti.
Okay. Om Shanti, Om Shanti.
तो ये दिवाली के त्योहार को हम अच्छी तरह मनाएंगे।
So this is the Diwali gift that Bap Dada has given to us, and we will celebrate the coming Diwali
कैसे मनाएंगे? यदि हमने Navratri और दशहरे पर दृढ़ता की तिली से ये जो पांच विकार और फिर प्रकृति के पांच तत्वों के द्वारा भौतिक साधन, भौतिक व्यक्तियां, भौतिक चीजें, पदार्थ, in सभी को, पुरानी दुनिया की ये सभी बातों को हमने अगर मारा नहीं, कैसे मारने का?
in a very, very cheerful, happy manner. How? By destroying the five vices of Ravan in us, or by gaining victory over the five vices which is present in each one of us.
दृढ़ता की तिली से यदि उसको हमने जलाया नहीं, खत्म नहीं किया, तो मीठे मीठे बाप दादा कहते हैं कि रावण हमको अपना बना के ले जाएगा, हमारा अपहरण करेगा।
And how do we burn that off? With the matchstick of a determined thought. As Baba has indicated in today's Murli, if we do not do that, then Ravan will kidnap us just as he kidnapped Sita.
परंतु यदि हम मीठे मीठे बाप दादा की याद की जो लकीर खींची है, लक्ष्मण रेखा, लक्ष्य जो हमें दिया गया है, उस Lakshman Rekha को हम अपने लक्ष्य को, नशे को, निशाने को हम चूकेंगे नहीं, हम उसको प्राप्त करके he रहेंगे।
So Bap Dada does not want that to happen. So Bap Dada has given to us the boundaries or Lakshman Rekha of Bap Dada's or Baba's Shrimat.
ऐसे दृढ़ निश्चय बुद्धि हम विजयी आत्मा बनेंगे और विजय माला में परोए जाएंगे।
So we need to now take a determined thought in mind that I will follow Shrimat as Bap Dada want and become victorious.
तो फिर से आप सभी को बहुत बहुत Diwali की मुबारक हो और बधाई हो।
Once again, a hearty good wishes for the upcoming Deepavali and New Year.
नए साल की भी बहुत बहुत मुबारक हो, मुबारक हो, बधाई हो और बधाई हो। और फिर भैया Dooj, जो निराकार बाप के साथ हमारा जो भाई भाई का संबंध है, या फिर Prajapita Brahma बाप के बच्चे के हिसाब से हमारा जो भाई बहन का आपस में संबंध है, तो हम उस नाते को निभाएंगे।
Greetings, greetings and greetings for Deepavali, for New Year and also for the f- festival called Bhau Dooj or Bhai Dooj, which reminds us to stabilize oneself in the attitude of being a brother and a sister with all.
भाई भाई के संबंध और भाई बहन के संबंध में हम स्नेह, सहयोग और एकता ला करके और भैया Dooj मनाएंगे।
That means it reminds us to be pure always, have pure and elevated vision. Okay.
अच्छा, Om Shanti, OmShanti.
Om Shanti, Om Shanti.
काम क्रोध और अहंकार हम सबने जाल बिछाया, सबने जाल बिछाया। छल कपट और झूठ से धरती को नरक बनाया, धरती को नरक बनाया। मिट जाओगे तुम हमसे मत टकराओ, मिट जाओगे तुम हमसे मत टकराओ।
जलाओ। मोह माया के जाल है झूठी, इनको ना अपनाओ, इनको ना अपनाओ। व्यर्थ बातों से मुक्त हो, हीरे समान बन जाओ।